किसानों से कर्जमाफी का वादा, शिवराज सिंह चौहान का कांग्रेस पर वार, कहा बेरोजगार युवाओं से मजाक।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राहुल गांधी के तरफ से क्रिकेट मैच में भारत की हार का जिम्मेदार पीएम मोदी को बताने वाले बयान पर तीखी प्रतिक्रिया दी है। सीएम शिवराज सिंह ने कहा कि सारा देश देशभक्ति के जुनून से भरा हुआ था और ये चाहता था कि क्रिकेट का फाइनल मुकाबला भारत जीते, क्योंकि खेल भी देशभक्ति का एक प्रतीक है। यदि प्रधानमंत्री मोदी वहां गए तो हमारे लिए ये गर्व का विषय है, लेकिन कांग्रेस के लोग प्रधानमंत्री मोदी से इतना डरते हैं, इतना वैर रखते हैं कि भारत के मैच हारने पर ये लोग खुशी मनाते हैं। राजस्थान और मध्य प्रदेश में किसानों से कर्जमाफी का वादा किया, जिसके कारण राजस्थान में 19,422 किसानों की जमीनें नीलाम हो गई हैं। वहीं बेरोजगार युवाओं से बेरोजगारी भत्ते के नाम पर मजाक किया गया और राजस्थान में फसलों को भी न्यूनतम समर्थन मूल्य पर नहीं खरीदा गया, जिसके कारण किसानों को अपना बाजरा मिट्टी के भाव बेचना पड़ा है। बहन बेटियों के सम्मान के साथ राजस्थान में खिलवाड़ हुआ है और कांग्रेस सरकार के मंत्री शर्मनाक बयान देते हैं कि ये मर्दों का प्रदेश है। तुष्टिकरण जो राजस्थान की कांग्रेस सरकार का मूल मंत्र रहा है, इन लोगों ने हिंदू त्योहारों पर, शोभा यात्राओं पर प्रतिबंध लगाया और धारा 144 तक लगा दी। प्रधानमंत्री मोदी पर कांग्रेस के युवराज की टिप्पणी बताती है कि इन लोगों की मति हर ली गई है। देश आज़ाद होने के बाद महात्मा गांधी ने कहा था कि कांग्रेस को समाप्त करके इसे लोक सेवा दल बना देना चाहिए, लेकिन नेहरू नहीं माने। अब राहुल गांधी महात्मा गांधी की बात को पूरा करने की ओर बढ़ रहे हैं। आने वाले समय में राहुल गांधी कांग्रेस को पूरी तरह खत्म कर देंगे। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों का जीवन बदला है, आम आदमी के जीवन को काफी हद तक सरल बनाया है। पीएम आवास योजना, जल जीवन मिशन योजना, उज्ज्वला योजना, किसान सम्मान निधि सहित अनेक ऐसे काम हैं जिनसे देश में लाखों करोड़ों लोगों को कल्याणकारी योजनाओं का लाभ दिया गया है। इसलिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज जन जन के मन में बसे हुए हैं। मध्य प्रदेश हो या राजस्थान, कांग्रेस का नेतृत्व करने वाले राहुल गांधी और प्रियंका वाड्रा दोनों भाई बहन झूठ की मशीन हैं। प्रियंका वाड्रा मध्य प्रदेश में कहती हैं कि राम 13 वर्ष के लिए वनवास गए थे। आप खुद देखिए, देश का बच्चा बच्चा जानता है प्रभु श्री राम 14 वर्ष के लिए वनवास गए थे, लेकिन प्रियंका गांधी को नहीं पता है। मध्य प्रदेश में कुछ लोग कहते हैं कि केवल कुछ हजार लोगों को ही रोजगार मिले हैं, जबकि 50,000 को तो नियुक्ति पत्र मैंने अपने हाथ से बांटे हैं। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की सरकार 4.5 साल तो रिजॉर्ट में रही और चुनाव में जब 6 माह शेष बचे तो झूठी घोषणाओं का अंबार लगा दिया।
Rajasthan की जनता जानती है कि अशोक गहलोत सरकार कुशासन का पर्याय बन चुकी है। आज भ्रष्टाचार के मामले में राजस्थान नंबर 1 है। सरकार की योजना भवन से करोड़ों रुपए नकदी और सोना बरामद होता है। ये पहली घटना है जब किसी सरकारी कार्यालय से सोना और पैसा बरामद हो रहा है। वहीं जल जीवन मिशन का उद्देश्य घर घर नल से पानी पहुंचाने का था, लेकिन राजस्थान में इस योजना में भी लगभग 20,000 करोड़ का घोटाला किया गया। प्रदेश में 5 साल के दौरान 11 लाख अपराध के मामले दर्ज होते हैं। साइबर क्राइम में राजस्थान नंबर 1, सांप्रदायिक दंगों के मामलों में यहां रिकॉर्ड ही टूट गया, जबकि हुए मध्य प्रदेश में मजाल जो कोई आंख उठाकर भी देख ले। गहलोत सरकार ने प्रदेश को दंगों की आग में झोंक दिया।
राष्ट्रीय शर्म है राहुल गांधी। मैं नहीं सोचता था कि वो मोदी जी के विरोध में विद्वेष से इतने भरे कि उन्होंने देश की हार पर प्रसन्नता व्यक्त की। सारी जनता के आंखों में आंसू थे और राहुल गांधी आनंद मना रहे थे कि मोदी जी गए वहां हार गए। जाको प्रभु दारुण दुख देही, बाकी मति पहले हर लेही। राहुल गांधी जी का ये बयान ये देशद्रोह की सीमा में भी आता है। देश का कितनी बड़ा अहित हो जाए लेकिन मोदी जी पर टिप्पणी करने का मौका मिल जाए, ये बुद्धिहीनता का इससे बड़ा कोई उदाहरण हो नहीं सकता। और देश की जनता और राजस्थान की जनता जवाब देगी कांग्रेस को, राहुल गांधी को। मैं तो अब इस निष्कर्ष पर पहुंचा हूं कि महात्मा गांधी जी ने कभी कहा था आजादी के बाद कि कांग्रेस को समाप्त कर देना चाहिए, लोक सेवक संघ बना देना चाहिए। नेहरू जी ने बात नहीं मानी, लेकिन राहुल बाबा अपने ऐसे बयानों से कांग्रेस को समाप्त करके ही मानेंगे, ये लगता है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।